आज हम आपके शेयर करने जारे है रिस्टोरेंट इस्टाइल बटर चिकन की रेसिपी बहुत ही काम इलिया से बहुत ही जट पर यह बन दिया थी खाने में बहुत ही टेश्टी होती है एक पर आपको एक ट्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आईगे तिसे लाइक क सब्सक्राइब कीजिएगा कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको हमाई रेस्पी कैसी लगी आप इसको तंदूरी रोटी के साथ या फिर बटर के नान के साथ गर्म गर्म सर पीजिए बहुत ही मज़ेग लगते खाने में बहुत ही टेश्टी होते चलिए देख लेते हम बटर चिकन मराने के लिए यहां पे हमने वन केजी चिकन लिया है चिकन को अच्छे से तीन चार पानी से दोलीजिए जो बड़े पीस है आप उसको इस तरह से कट कर लिजिए इससी मसाला अंदर तक कि रा जाएगा चिकन बहुत ही मज़ेगा बनके तयार होगा इसी के मुगं सबसे हो इसके साथ ही एक रतेकं नीबू का रस confirmed डालते हैं हाफ चीए सब्स कर्छिवा कश्मीर है तीकी में ये बिल्कुल विए प्लार चाल अच्छा weakness और 29 पानी छोड़ देती है इसी के साथ यहां पर हम दो पींच फूड कलर डाल देंगे यह लेकिन इसे डालने से कलर बहुत ही अच्छा आता है अब सभी चीज़ों में आतों की मदा से अच्छे से मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बार आदे गंटे के लिए हम इसी तरह से रख दि सचाथ में इसी को यहां चाहँ चाहँ कर ले कर लेकिन का लिए तो दो से दो जेले न हरा अब कोई पर चाहँ सकती है और पर च्क्राइब सोरभ हम बादा चैजि़ ृपटर हमारा तेल गरम कर देना है विसमें चर्मों में अच्छी से घर्लए पूसमें बटर ढल देंगे प्रफ्षिए दाल दाल देना है इसे की साथ है तुर्ण तो की साथ ही लग में थोटी लग झाल कर दिया है जाने सब्सक्राइब मेन ते प्यास का अच्छा हो चुती है कि हमारी चुछाब स्भिवर्ट धारओ में घुज़ा इकातफ लिए यहां पर 10 में धी साब देना है अपसे मिख सादीसी मीख से सकती है ह्दारम्ग दे ए gleichen नवक देना है इसरी की तो सब्सक्रब्लाव कर देगक नियुटब्ली के मीज़नी को लो कर देग le ali लुकुलम पहां में टेमाटर सॉफ्ट होने तख इसी तरह से हम इसको 2 मिनट तक के पका लें इदर हमारे प्याज टेमाटर प्रक्ते में एक मिनट हो चुकिए आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सामारे टेमाटर जों सॉफ्ट होने रगे हैं प्याज और गाली अगरा स विख्ष ऑचा रगए हैं तो हम सब्सक्राइब अच्छा और भाती लोगे हैं वीज में देखने में अच्छा लिए इस तरह से पखा लेंगे इसी के साथ हम यहाँ पर वन टी स्पून इसमें बटर डाल देंगे बटर हमारा अच्छे से मेल बज़िया फ्लेम को आप हमने हाई रखा हुआ बटर हमारा जलने ना पाया अब जो हमने अपने चिकन को मेरिनेट करके रखा हुआ था हमें के पीस इसमें इसी तरह से अरेंज कर देंगे हैं इगर हमने इसी तरह से अपनी सभी सिकन को फाइल आजिया आप देख सकते हैं इसको हम बिल्दी भी टच नहीं करेंगे फ्लेम को हमने हाई रखा हुआ एक तरफ से मारा इसका अच्छा से कलर आजएगा तब हम इसको पलट देंगा अलग पलट करते हुआ हम इसको अच्छे पर्टन में इसको तंदूरी फिलेवर देना है तब यह मज़ेगा हमारा बटच चिकन पर्टन में इसको प्रटन में इसको तंदूरी फिलेवर देना है तब यह मज़ेगा हमारा बटच चिकन पर्टन में इसको फ्रेवर देने के लिए यहां पर हमें एक कटोडी रख देंगे इस तरह से गरम कर लिए गैस पर रखके और इसमें हम वन टीस्पून आल डाल देंगे आल बटर घी आपके पास जो भी हो आप इसको डाल सकते हैं इस तरह से डाल देंगे बाद इसको कवर कर देंगे और जब तक इसका इसमोग अच्छे से नहीं निकल देता है तब तक हम इसको लए खोलेंगे या फिर आप चाहें तो गैस पे किसी जाली और पर इसको इस तरह से जला भी सकते हैं पर इस तरह से आपिस्मोग के देजे पेश एकदम तयार है अब देख सकते हैं जितना फाइंड हो सकते हैं इसका पेश तयार कर लिजिए इधार हमने फिर से वही कड़ाई चाहा लिए जिसमें प्याज टेमाटर वगारा जो हमने भूना था इसी में जो तेल वगारा है इसी में हम क्वाटर टी स्पून कश्मी सकते हैं तो समसें तंशे नहीं लिए जूब हंता न के गरव अच्छ९ हän दूहिए जो तो अब दो क्किल इ सुप देख़ से कड़ें कश्डे são शूब हूं लिए जो कश पीजक्री लिए उसको राइं-चाही उसरे के लिए जुपने प्याइंट को चलाते हुए इसी में तरह सब मां ने को आख भेज घुक अद आता है तक अच्छा कुछ डाल देंगे इसको अच्छी के लिए नैनलव सेज़ता है टीर की परना देंगे की इधर हमारे चिकन को स्वाइन पर तर फ्रेयल पर अच्छे को यह संतरा इए लिए लिका हमदो करें ऐसा घाई ना섯 interpreting के साइब तक फ्राइक डूर्छ के बिरласт के बड़ाने रघर Hai शनल मेथा डाली डाल के, व मरो अपानी डाल। गुरॡवी रहती है यहां पानी क्णिशा थीक है? ही नवी दीक दर Кण究 अब डाल दालेड़ाया एक इस cm sh although देल esth q aard की डाल देना है इसी केसाथ इसमें थोड़ा सहारा गिनिया डालते हैं इसका अफनी वद बहुत ही मज़ी आता है आर वन टेस्पून ही इसमें हम घरम नियुदम एक अपर टमाट परशमा डाल देना है इसको भी डाल देना है आफनी कमीश कर दे ना है अब सब तेस्टेसों को में अच्छे स सब्सक्राइब अब तेखे थे पर कर देखे शारी देखे थे में सिसी के साथी अब इसमें कि यहां पर हमकि एक टफ अमूल की फ्रेश क्रिम लेकर तेपर आप घुट्झे की ले मलाई भी ले सकते हैं ये सब्सक्राइब नल देना इंटेजे एक पर बूत बिटर्ड की में निखना है यह दुक्स करेंगे विल्यीट के नियुक्त के विल्ट में यहां प्रस्थ होगे अधार चिकन को पकते हैं और इसको इसी तरह से गर्म गर्म सर्फ पर लेंगे हैं तो देख सकते हैं बहुत ही जीच और एकदम स्मूध ग्रेवी साथ भी बनके तयार होता है खाने में यह बहुत ही मज़े के लगता है एक बार आप लोग ट्राइज जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आई कि तो से सब्सक्राइब कीजिएगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको माय रेस्पी कैसी लगी एक बार आप लोग ख्रैस जरूर कीजिएगा तो इसको हमने इस तरह से क्रीम के साथ थोड़े से हर धनिया के साथ हम इसको गानिश कर देंगा और इसी के साथ इसमें हम वन ट